Hello everyone, welcome to Finstreet. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्रिप्टो वॉलेट्स क्या होते हैं, क्यों हमें ज़रूरत होती है क्रिप्टो वॉलेट्स की, एंड ये भी बात करेंगे, डिफरेंट वॉलेट्स देखेंगे जहां पर आप स्टोर कर सकते हो Algo token को। Algo token Algorand ब्लॉकचेन की ही cryptocurrency है। तो ये सारी बातें डिस्कस करेंगे, ट्यूटोरियल भी देखेंगे एंड ये देखेंगे कि किस तरह वो काफ़ी अच्छे फीचर्स और बेनिफिट्स प्रोवाइड करता है जो आप सबके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। तो जो भी बात करेंगे आज हम इस वीडियो में वो आप सबके लिए जाननी बेहद ज़रूरी है, सो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्रिप्टो वॉलेट्स के बारे में। जो क्रिप्टो वॉलेट्स होते हैं वो आपकी प्राइवेट कीज़ को रखते हैं, पासवर्ड्स को रखते हैं, जो आपको एक्सेस देते हैं आपकी cryptocurrencies पे। यहाँ पर आपकी जो क्रिप्टो होती है वो सेफ और एक्सेसिबल वे में होती है, मीन सेफली स्टोर होती है एंड आप उसको एक्सेस कर सकते हो through private keys. And crypto wallets आपको अलाउ करते हैं कि आप यहाँ पर सेंड और रिसीव कर सकते हो अपनी cryptocurrencies को। अगर बात करें कि क्यों ज़रूरत है हमें क्रिप्टो वॉलेट्स की, अगर मैं बात करूँ नॉर्मल वॉलेट की, यहाँ पर आप अपनी जो एक्चुअल कैश है उसको Hold करते हो, लेकिन जो क्रिप्टो वॉलेट्स होती हैं वो टेक्निकली आपकी क्रिप्टो को स्टोर नहीं करती। आपकी जो होल्डिंग्स होती है वो ब्लॉकचेन पे लाइव होती हैं एंड आप उसे एक्सेस कर सकते हो प्राइवेट की के ही थ्रू। आपकी जो कीज़ हैं वो प्रूव करती हैं आपकी ऑनरशिप को कि उस डिजिटल मनी पे आपकी ऑनरशिप है एंड अलाउ करती है आपको कि आप यहाँ पर ट्रांजैक्शंस को कर सकते हो। तो ये था क्रिप्टो वॉलेट्स के बारे में। अब हम बात करेंगे कि डिफरेंट वॉलेट्स के बारे में जहाँ पर आप स्टोर कर सकते हो अपनी Algo को। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, थोड़ा सा रिकैप ले लेते हैं Algo क्या है। Algo cryptocurrency है Algorand ब्लॉकचेन की, जिसके काफ़ी यूज़ केसेस हैं Algo token के, उस पर भी हमने वीडियो बना रखी है, आप उसको चेकआउट कर सकते हो। अगर Algorand ब्लॉकचेन का रिकैप लिया जाए तो जो Algorand है वो एक प्रोएक्टिव अप्रोच ले रहा है ब्लॉकचेन की सस्टेनेबिलिटी के टुवर्ड्स एंड यहाँ पर वो डिप्लॉय कर रहा है इन्वायरमेंट फ्रेंडली कंसेंसस प्रोटोकॉल को एंड फोकस कर रहा है कि वो एक लीडिंग रोल प्ले कर सके ग्रीन ब्लॉकचेन सॉल्यूशंस प्रोवाइड करने में। तो Algorand पे भी हमने एक वीडियो बना रखी है, वो आप सबके लिए जाननी बेहद ज़रूरी है, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएगा। अब हम वॉलेट्स की बात करते हैं जहां पर आप स्टोर कर सकते हो Algo token को। तो जो डिफरेंट वॉलेट्स है जहां पर आप स्टोर कर सकते हो Algo को, जैसे कि Algorand core wallet जो कि मोबाइल वॉलेट है, माई Algo wallet डेस्कटॉप पे अवेलेबल है, एंड नेक्स्ट है लेजर, आप उसको बैक कर सकते हो, means you can back Algorand account by Ledger. तो अब हम मेनली डिस्कस करते हैं Algorand core wallet के बारे में।
ये वॉलेट Algorand का ऑफिशियल वॉलेट है। ये आपकी जो cryptocurrencies होती हैं उनको सिक्योरली मैनेज करता है, होल्ड और Transact करता है एसेट्स को, यूज़र फ्रेंडली है एंड यहाँ पर आप अर्न कर सकते हो rewards by just holding Algo. और अगर इसको डीप वे में समझाया जा सके तो यहाँ पर आप होल्ड कर सकते हो, Transact कर सकते हो और मैनेज कर सकते हो अपने एसेट्स को एक ही जगह पे। यहाँ पर आप अपने अकाउंट की होल्डिंग्स को भी रिव्यू कर सकते हो एंड यहाँ पर आप मीन्स अकाउंट के बीच में टोगल करने की भी ज़रूरत नहीं है। आप एग्जैक्ट वैल्यू देख सकते हो अपने एल्गोस की जो आपने यहाँ पर अपने वॉलेट में होल्ड कर रखी है, वो भी इन ऐप कैलकुलेशन यहाँ पर प्रोवाइड की जाती हैं। यहाँ पर आप ट्रांजैक्शन हिस्ट्रीज भी चेक कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर Algo को होल्ड करने से आपके पास रिवॉर्ड्स आएंगे ऑटोमेटिकली। मीन्स यहाँ पर आप रिवॉर्ड्स को ऑटोमेटिकली अर्न कर सकते हो जस्ट बाय होल्डिंग एल्गोस। सो जब आप होल्ड करोगे Algo को तो आप देख सकते हो आपका जो Algo बैलेंस है वो ग्रो होता रहेगा ओवर टाइम। मीन्स ऑटोमेटिकली यहाँ पर आप रिवॉर्ड्स को अर्न कर सकते हो जस्ट बाय होल्डिंग एल्गोस। उसके बाद यहाँ पर आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो कलर स्कीम को, रिवॉर्ड डिस्प्लेज भी है एंड नोटिफिकेशंस भी है। यहाँ पर आप अपने अकाउंट को पर्सनलाइज कर सकते हो अपनी नेटिव लैंग्वेज के साथ। यहाँ पर आप अपनी प्रेफर्ड करेंसी को भी चूज़ कर सकते हो for in app calculations and और भी काफ़ी फीचर्स है, जैसे कि यहाँ पर आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी, जो भी अपडेट आती रहेंगी एंड इसके थ्रू आप डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हो Algorand ब्लॉकचेन के लेटेस्ट फीचर्स को एंड और भी काफ़ी फीचर्स है, तो आप इनकी वेबसाइट चेक कर सकते हो। तो ये तो थे फीचर्स। अब हम ट्यूटोरियल देखेंगे कि किस तरह आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हो Algorand wallet को।
तो आप सभी Algorand wallet डाउनलोड कर लीजिए। Manage all the assets from one app. यहाँ पर आप सबसे पहले ऐड अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास टू ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगी कि यहाँ पर आप ऐड अकाउंट करना चाहते हो या आपके पास ऑलरेडी अकाउंट है तो आप उसको रिकवर करना चाहते हो, लेकिन पासफ्रेज के साथ। अगर आपके पास पासफ्रेज नहीं होगा तो आप अकाउंट को रिकवर नहीं कर पाओगे। सो हम यहाँ पर क्लिक करते हैं ऐड अकाउंट, यहाँ पर सेटअप करते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक इन करेंगे एंड यहाँ पर आपके पास ये अब इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो जाएगी कि यहाँ पर बिना रिकवरी पासफ्रेज के बगैर अगर चाहे आपका डिवाइस यहाँ पर गुम हो जाता है या आपकी ऐप डिलीट हो जाती है तो बिना पासफ्रेज के साथ आप यहाँ पर अपने अकाउंट को दोबारा एक्सेस नहीं कर सकते Algorand अकाउंट को। सो आप इस इधर लिख लीजिए I understand. तो मेक श्योर कीजिए कि आपके पास जो भी पासफ्रेज आएगा, रिकवरी पासफ्रेज आएगा, आप उसे कहीं पर लिख कर रख लीजिए एंड कहीं पर लिख के रखना है रेदर देन कि आप उसे किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में स्टोर करके रखें। सो आप उसको कहीं लिख लीजिए एंड सेफ जगह पर स्टोर कर लीजिए एंड मेक श्योर कीजिए कि आप उसको किसी के साथ शेयर नहीं कर रहे हैं। एंड अब आपने क्लिक करना है I am ready to begin. तो अब आपके सामने जो स्क्रीन है वो ब्लॉकआउट हो गई होगी, ब्लैक हो गई होगी, बिकॉज यहाँ पर प्राइवेसी इश्यूज़ की वजह से, means for more privacy, for more security, यहाँ पर जो पासफ्रेज है, मीन्स ये वाला जो एरिया है उसको ब्लॉकआउट कर दिया गया है। तो आप यहाँ पर जो आपके पासफ्रेज है आप उसे सिस्टमेटिक वे में यहाँ पर लिख कर रख लीजिए, जिस तरह उन्होंने लिखे हैं वन टू थ्री वैसे।
एंड मेक श्योर कि आप उसे किसी के साथ शेयर ना करें। तो जब आप इन पास फ्रेज को लिख लेंगे तो आप यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए एंड फिर आपको वेरिफिकेशन मांगी जाएगी। तो आप देख लीजिए यहाँ पर हमेशा जैसे कि यहाँ पर लिखा है select word eighteen, seven, twelve and sixteen, तो हर बार सेम नहीं होते हैं, ये वेरी करते हैं। तो जैसे एटीन पे जो है आप उसको, आपने उसको फिल कर देना है, सेवन पे जो है आप उसको फिल कर दीजिए, same as twelve and sixteen. तो आप फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे एंड आपका जो पास फ्रेज है वो वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पर आप अपना अकाउंट नेम सेट कर लीजिए जो भी आपको यहाँ पर रखना है। आप यहाँ पर एफ फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर फिन्स रखा है एंड फिनिश अकाउंट क्रिएशन। तो आपके पास फिर कुछ ऐसा अवेलेबल हो जाएगा एंड यहाँ पर आपका अकाउंट जो है वो कंप्लीट क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है your account address Q R can be found here. तो जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पर आपका एड्रेस आ जाएगा, अकाउंट एड्रेस, एंड यहाँ पर आपका क्यू आर कोड आ जाएगा। ये उस चीज़ के लिए है कि अगर आपने यहाँ पर किसी से रिसीव करना है, किसी से कोई एसेट मंगवाना है, Algo token मंगवाना है, तो आप यहाँ पर इस एड्रेस को उस पर्टिकुलर पर्सन को भेजते हुए यहाँ पर उस पर्सन को एड्रेस भेज सकते हो, then वो इस एड्रेस पे आपको वो भेज देगा, या आप अपना क्यू आर कोड भी शेयर कर सकते हो जिसके थ्रू वो यहाँ पर आप रिसीव कर सकते हो। तो जब हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपकी आ जाएगा फिन्स लिखा आ जाएगा, फिर आप यहाँ पर क्यू आर कोड के साइड पे देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप अकाउंट को रीकी करना चाहते हो, व्यू आप अपना पास फ्रेज देखना चाहते हो, नोटिफिकेशंस को म्यूट करना चाहते हो, अकाउंट नेम को एडिट करना चाहते हो या अकाउंट को रिमूव करना चाहते हो, तो ये ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हो जाएंगी। आप यहाँ पर न्यू एसेट को भी ऐड कर सकते हो, तो ये वेरीफाइड है, यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर ऑल पे जाओगे तो भी काफ़ी मिल जाएंगे। सो देख लीजिए आपको कौन सा न्यू एसेट को यहाँ पर ऐड करना है। तो यहाँ पर अगर हम प्लस साइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप न्यू अकाउंट भी सेटअप कर सकते हो। और बात की जाए तो यहाँ पर आप जब सेकंड ऑप्शन पर जाओगे नीचे तो ये कॉन्टैक्ट्स आ जाएगा। अगर आप किसी न्यू कॉन्टैक्ट को ऐड करना चाहते हो जिसके थ्रू आप यहाँ पर सेंड या रिसीव करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। उसके बाद ये जो थर्ड ऑप्शन है वो है सेंड और रिसीव की, इसके थ्रू आप यहाँ पर भेज सकते हो Algo को या किसी एसेट को भेज सकते हो या रिसीव कर सकते हो। जब सेंड पे क्लिक करोगे तो आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगी। उसके बाद आपके पास टिप्स लिखी होंगी, आप इन्हें ध्यान से पढ़ लीजिएगा एंड फिर आप यहाँ पर I understand पे क्लिक कीजिए। उसके बाद आपके पास ऐसी मेन्यू ऑप्शन अवेलेबल हो जाएगी। तो यहाँ पर आप लिख, जितनी अमाउंट आपको यहाँ पर भेजनी है आप लिख लीजिएगा। और उसके बाद ये है कि आप कैसे भेजना चाहते हैं, मींस अकाउंट्स में भेजना चाहते हैं, कॉन्टैक्ट्स में भेजना चाहते हैं, एड्रेस या स्कैन क्यू आर करते हुए।
तो यहाँ पर अकाउंट्स में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा कि मीन्स आपने यहाँ पर जो लिखा होगा, जो अकाउंट्स आपके पास अवेलेबल होंगे, तो आपके पास जो भी कॉन्टैक्ट्स ऐड होंगे उस अगर आप उनको भेजना चाहते हो तो सेंड आ जाएगा। एड्रेस में अगर आपके पास कोई एड्रेस है तो आप उसको कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर लिख सकते हो। अगर आप यहाँ पर कोई क्यू आर कोड स्कैन करना चाहते हो तो वो भी अवेलेबल हो जाएगा। सो अगर आप यहाँ पर कोई डिस्क्रिप्शन या नोट लिखना चाहते हो तो वो भी हो जाएगा। एंड उसके बाद आप यहाँ पर प्रीव्यू कर लीजिए एंड इसके थ्रू आप यहाँ पर भेज सकेंगे। तो ये तो था सेंड के बारे में। इसी ऑप्शन में रिसीव भी है तो आप यहाँ पर रिसीव कर सकते हो। रिसीव कैसे, जिसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि आपके पास यहाँ पर क्यू आर कोड आ जाएगा एंड अकाउंट एड्रेस आ जाएगा, तो वो भी पर्टिकुलर पर्सन जिससे आप मंगवाना चाहते हो कोई एसेट या Algo token, तो यहाँ पर आप उसे अपना क्यू आर कोड शेयर कर सकते हो या एड्रेस शेयर कर सकते हो। तो ये था रिसीव के बारे में। अब हम और बातें करें तो ये जो है नोटिफिकेशन, इसके थ्रू आपको जो भी नोटिफिकेशंस आएंगी, जो भी अलर्ट्स आएंगे वो यहाँ पर आपको अपीयर हो जाएंगे। कोई भी ट्रांजैक्शन हुई है या एसेट रिक्वेस्ट या कोई भी नोटिफिकेशन वो आपको यहाँ पर पता चल जाएंगे। उसके बाद है सेटिंग्स, जिसमें काफ़ी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगर आपको पासवर्ड सेट चेंज करना है, अपनी फेस आईडी को एनेबल करना है, notifications, show rewards, language change करनी है, करेंसी चेंज करनी है, तो यहाँ पर आप कर सकते हैं।
सो आई होप आप सबको समझ आ गया होगा जो हमने आज इस वीडियो में देखा और सीखा। आपके क्या व्यू पॉइंट्स हैं हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। एंड ये क्वाइट ईजी था यहाँ पर Algorand wallet को सेटअप करना। We will come again with another such information. Till then stay tuned and follow Finstreet for more such updates.